Hello my dear friends, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही प्यारे Color combination में anklet design. ये देखिए, ये ब्लू, pink और black कलर, ये बहुत ही प्यारा design और बहुत ही ईजी है। चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। देखिए, मैंने यहाँ पर दो तरह के beads लिए हैं, ब्लू और black और साथ में pink. तीन तरह के beads कलर हमारे पास हैं। तो सबसे पहले हम एक black बीड लेंगे और उसके अंदर अच्छे से धागे से नोट बांध लेंगे। आपका धागा बहुत स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, मैंने पहले वीडियो बना रखी है, इसके लिए आप देख लीजिएगा। उसके बाद हम लेंगे three black, three blue, one black, one pink और फाइव black. उसके बाद हम एक pink में से वापस निकाल देंगे अपने नीडल को कुछ इस तरह से। इसके बाद लेंगे वन black और टू ब्लू और लास्ट ब्लू में से निकाल देंगे कुछ इस तरह से। और फिर थ्री black और ऊपर जो हमने जिससे नोट बांधा था उस वाले से निकाल देंगे। देखिए ऐसे बहुत ही सुंदर design बनने वाला है। इसके बाद हम लेंगे फोर। जब भी हम नीचे उतरते हैं हम फोर beads ही लेते हैं, तो फोर black हम यहाँ पर लेंगे और बीच वाले यानी लास्ट वन छोड़ के black बीच वाले में से इस तरह से निकाल लेंगे। होप आपको अच्छे से क्लियर नज़र आ रहा है। ये देखिए, इसके बाद हम लेंगे थ्री pink और इस थ्री pink को लास्ट ब्लू में से कुछ इस तरह से निकाल देंगे। याद रखिए आपको बहुत पतली नीडल लेनी है। इसके बाद लेंगे फोर ब्लू, वन pink और ऊपर की तरफ घुमा के बीच वाले pink में से निकाल देंगे। बहुत ही इजी design है। ये देखिए इस तरह से। इसके बाद हम लेंगे वन pink और टू black और ऊपर दो छोड़ते हुए बीच वाले में से निकाल देंगे कुछ इस तरह से। इसके बाद हम लेंगे फोर beads, क्योंकि हम नीचे उतर रहे हैं तो नीचे उतरते टाइम हमें फोर ही लेने होते हैं, तो लास्ट black, black में से हम निकाल देंगे कुछ इस तरह से। इसके बाद हम लेंगे वन black, टू ब्लू और फर्स्ट ब्लू में से इस तरह से निकाल देंगे। बहुत ही इजी design है और बहुत सुंदर बनने वाला है, आपने देखा ही है। तो इसके बाद हम लेंगे वन black, वन pink और फाइव black और उनको इस तरह से घुमा के pink में से अपने नीडल को वापस निकाल देंगे कुछ इस तरह से। यहाँ पे नीचे राउंड सा बन जाएगा। ये देखिए वन black और टू ब्लू फर्स्ट ब्लू में से ऊपर की तरफ निकाल देंगे।
कुछ इस तरह से। इसके बाद हम लेंगे थ्री ब्लैक और ऊपर से दो छोड़ते हुए इसमें से निकाल देंगे। ये देखिए, इसके बाद हम नीचे उतर रहे हैं तो हमें फोर ब्लैक लेने हैं। फोर ब्लैक बीच वाले में से निकाल देंगे ब्लैक में से। इसके बाद थ्री पिंक वाले और ब्लू में से, लास्ट ब्लू में से निकाल देंगे। इसके बाद हम लेंगे फोर ब्लू, वन पिंक और इसको घुमा के ऊपर की तरफ बीच वाले पिंक में से निकाल देंगे। जी हाँ, बीच वाले पिंक में से कुछ इस तरह से। होप आपको समझ में आ रहा है। इसके बाद हम लेंगे वन पिंक और टू ब्लैक और ऊपर से दो छोड़ते हुए थर्ड में से निकाल देंगे। बहुत ही इजी design है और देखने से बहुत ही प्यारा लगता है। फोर ब्लैक, लास्ट ब्लैक में से निकाल देंगे। वन ब्लैक टू ब्लू और फर्स्ट ब्लू में से इस तरह से निकाल देंगे। कसते रहिएगा और आप जितना अपनी payal को ऐसे हाथों से खींचते रहेंगे तो आपकी बहुत टाइट बनेगी, डेली नहीं बनेगी। इसके बाद वन ब्लैक, वन पिंक और फाइव ब्लैक और वैसे ही जैसे हमने पहले किया था इस पिंक में से हम अपनी नीडल को वापस कर देंगे कुछ इस तरह से। ये देखिए, ये देखिए बहुत ही सुंदर लग रहा है। इसके बाद लेंगे वन ब्लैक और टू ब्लू और ऊपर वाले ब्लू में से निकाल देंगे। ये देखिए, इसके बाद थ्री ब्लैक और ऊपर से दो छोड़ते हुए थर्ड ब्लैक में से निकाल देंगे। ये देखिए, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, बहुत ही आसान design है। देखिए, और ये देखिए फोर ब्लैक और बीच वाले ब्लैक में से एक नीचे से छोड़ते हुए निकाल देंगे। ये देखिए इस तरह से धागे को खींचते रहिएगा। इसके बाद हम लेंगे थ्री पिंक और लास्ट ब्लू में से निकाल देंगे कुछ इस तरह से। ये देखिए, बहुत ही सुंदर design बन रहा है। इसके बाद हमने लिए हैं फोर ब्लू और एक pink और ऊपर की तरफ बीच वाले pink में से निकाल दिया है। ये देखिए, इसके बाद हम लेंगे वन pink और टू black और ऊपर से टू छोड़ के निकाल देंगे बीच वाले black में से। देखिए बहुत ही प्यारा design. ऊपर से फिर नीचे आते हुए हम फोर लेंगे। बहुत ही इजी है, आपको एक दो बार करते ही समझ में आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही आसान, बहुत ही प्यारा design. वन black और टू ब्लू और लास्ट यानी फर्स्ट ब्लू में से निकाल देंगे कुछ इस तरह से। इसके बाद वही वन black, वन pink और फाइव black और pink में से अपने निडल को वापस कर देंगे कुछ इस तरह से। ये देखिए, अब लेंगे हम वन black और टू ब्लू और लास्ट ब्लू में से निकाल देंगे। ये देखिए, इसके बाद थ्री black और उसी तरह ऊपर से टू छोड़ के बीच वाले में से निकाल देंगे। ये देखिए, बहुत ही आसान तरीके से हमने अब अब आपको ये समझ में आ चुकी होगी और नहीं आई है तो आप वीडियो को बैक करके देख सकते हैं, आप समझ जाएंगे कि आपको आगे किस तरह से बनाना है। और इसके बाद ये देखिए, मैंने अपनी पूरी कर ली है anklet. अगर आप चाहो तो इस तरह से अपने पाँव के ऊपर रख के आप नाप सकते हो कि आपकी लेंथ सही से फिट है कि नहीं, आपके अकॉर्डिंग ज़्यादा लूज़ या टाइट तो नहीं है। इस तरह से नाप के हम इसमें जॉइंट लगाते हैं। देखिए कुछ इस तरह से आप पहले अपनी payal को रख लीजिएगा ताकि वो मोड़ ना आ जाए उसके बीच में। हमने एक यहाँ पर लिए हैं थ्री ब्लू और बीच वाले ब्लू में से इस तरह से निकाल के जो हमने स्टार्ट में लिए थे स्टार्टिंग के पास से, ये देखिए हमें यहाँ पर एक pink लेना है। ये हाँ, और इस तरीके से बीच वाले pink में से जैसे हम रेगुलर निकालते आए हैं अब तक, इस तरह से। होप आपको समझ में आ रहा है। ये देखिए, इस तरह से हम निकाल देंगे इनके अंदर से और हमारा जॉइंट लग रहा है। वन pink वन black और फिर जहाँ से हमने स्टार्ट की थी उस साइड से बीच वाले black में से निकाल देंगे कुछ इस तरीके से। बहुत ही प्यार से अपनी नीडल को निकालना है कुछ इस तरीके से। फिर लास्ट बीच वाले black में से इस तरीके से निकालेंगे। ये देखिए, हमने यहाँ पर अपना जॉइंट पूरा कर लिया है। अब हम लेंगे, देखिए इससे हाथ से ऐसे कसते रहिएगा, मतलब धागे को खींचते रहिएगा, जिससे कि आपकी payal टाइट होती रहे, ढीली ना हो। अगर ढीली होगी तो वो आपको जल्दी ही लूज़ हो जाएगी। तो इसके बाद हमने टू black और जो फर्स्ट हमने स्टार्ट किया था हमारे नोट के पास जो है बीड, उसमें से निकाल देंगे इस तरीके से। ये देखिए हमारा जॉइंट अब अच्छे से लग चुका है। अब हम इसको यहाँ पे ऐसे थोड़ा सा टाइट कर लेंगे और नोट बांध देंगे धागे के साथ कुछ इस तरीके से। धागे के अंदर से नीडल को निकाल के ये देखिए इस तरह से लास्ट में हम जब फिनिश करते हैं तो इस तरह से हम नोट बांध देते हैं ताकि वो खुले नहीं या फिर ढीली ना हो। ये देखिए कटर के साथ धागे को कट कर देते हैं और लाइटर के साथ इसे थोड़ा सा जला देते हैं ताकि ये खुले नहीं अपने आप से, या फिर वैसे भी हम जब पहनेंगे तो ये देखिए my friends, हमारी anklet बनके तैयार हो गई है, जो बहुत ही प्यारी, इतनी सुंदर लग रही है। तो अब जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को शेयर एंड लाइक कर दीजिए, ताकि आप लोगों को मेरी आने वाली बहुत ही सुंदर सुंदर anklet design वीडियो आसानी से मिल जाए। Thank you.